आदनिय अद्यक जी बाजपा सरकार की काम करने की स्पीड हमारे लक्ष कितने बड़े होते हैं हमारा हौंसला कितना बड़ा होता है वो आज पूरी दुनिया देख रही है रादनिय अद्यक जी एक वहां कहावत है हमारे उत्तर प्रदेश में खास एक कहावत कही जाती है नव दिन चले अधाई कोस और मुझे लगता है कि ये कहावत पूरी तरह कॉंग्रेस को परिभाशित है ये कॉंग्रेस की सुस्तरप्तार का कोई मुकाबला नहीं है आज देश में आज देश में आज देश में आज देश देख जी आज देख जी शहरी गरीबों के लिए हमने गरीबों के लिए हमने गरीबों के लिए आज देख जी हमने गरीबों के लिए चार करोड घर बनाए और शहरी गरीबों के लिए असी लाग पके मकान शहरी गरीबों के लिए बने कॉंग्रेस अगर कॉंग्रेस की रफ्तार जे घर बने होते तो क्या हुआ होता मैं इसका हिसाब लगाता हूँ अगर कॉंग्रेस की जो रफ्तार थी उस प्रकार से चला होता है तो सो साल लगते इतना काम करने में सो साल लगते हैं पांच पीडिया घुजर जाती है आधने अत्यक जी दस वर्ष में चालीस हजार किलोमेटर रेलवेट रेक का इलेक्रिफिकेशन हुआ अगर कॉंग्रेस की रफ्तार से जेश चलता इस काम को करने में असी साल लग जाते हैं एक प्रकारते चार पीडियां गुजर जाती है आधने जत्यक जी हमने सत्रा करोड अधिक गैस कनेक्शन दिये यह मैं दस साल का हिटाब दे रहा हूँ अगर कॉंग्रेस की चाल से चलते तो यह कनेक्शन देने में और साट साल लग जाते तीन पीडियां धुए में खाना पकाते पकाते गुजर जाती आधने जत्यक जी सरकार ने सेनिटेशन कबरेज 40 परसंट से 100 परसंट तक पहुंची है अगर कॉंग्रेस की रफ्तार होती तो यह काम होते होते 60-70 साल और लगते और कम से कम तीन पीडियां गुजर जाती लेकिन गारंटी नहीं होता कि नहीं होता अधर नियर्दिक जी कॉंग्रेस की जो मानसिकता है जिसका देश को बहुत उक्सान हुआ है कॉंग्रेस ने देश के सामर्थ पर कभी भी विश्वास नहीं किया कि अपने आपको शासक मानते रहें और जनता जनारदन को हमेशा कमंतर आँखते गए छोटा आँखते गए अधर नियर्थिक जी कि देश के नागरिकों के लिए कैसा सोचते थे मैं जानता हूँ मैं नाम बोड़ते हूँ उनको जरा चुबन होगी लेकिन 15 अगस्त लाल की ले से प्रदान मंत्री नहरू ने जो कहा था वो मैं जरा पढ़ता हूँ लाल के लिए से भारत के प्रथम प्रदान मंत्री ने जो कहा था वो पढ़ रहा हूं नहीरुजी ने उन्हेंने कहा था हिंदुस्तान में काफी महनत करने की आदत आम तोर से नहीं है हम इतना काम नहीं करते चीतना की हे यह यह जपान वाले चीन वाले या रूस वाले या अमेरिका वाले करते हैं यह नहरू जी लाल के लिए से बोल रहा है यह ना समझे यह यह ना समझे यह यह ना समझे यह यह ना समझे कि वह कौमे कोई जादू से खुशाल हो गई वो मैनत से हुई है और अक्ल से हुई है यह उनको सर्टिपिकेट दे रहे हैं भारत के लोगों को नीशा दिखा रहे हैं यानि नहरू जी यानि नहरू जी की भारतियों के प्रती सोच थी कि बारतिया आलसी है नहरू जी की भारतियों के लिए सोच थी कि बारतिया कमक्ल के लोग होते हैं जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर धाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहु पूरे दिन ओफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे